दो हिंदुस्तान बन रहे हैं, एक अमीरों का Hindustan और दूसरा गरीबों का हिंदुस्तान।
The benefits of the non-categorization only states have been demanding.
और इन दो हिंदुस्तानों के बीच में खाई बढ़ती जा रही है।
These groups of
आपने अभी देखा होगा,
are forced to profess unclean communities are least progressive.
अभी दो speakers ने बात की, मगर आपने ये नहीं कहा
Please.
Thank
कि रोजगार ढूंढने के लिए उत्तर प्रदेश में,
Rajendra Kumar,
FIR वापस होनी चाहिए।
बिहार में रेलवे की नौकरी के लिए वहां पे युवाओं ने क्या किया और क्या हुआ, इसके बारे में आपने नहीं बोला।
you, Assembly of AP classification stating that up to 2004
गरीब हिंदुस्तान के पास
leadership Chandrababu Naidu garu
आज रोजगार नहीं है।
in the year 19,
presidential address में बेरोजगारी के बारे में
this has to be solved. Raise in terms of education,
एक शब्द नहीं था। और पूरे हिंदुस्तान में आज
able to reap the benefits of the reservation.
Hindustan का युवा
2006 Justice
रोजगार ढूंढ रहा है। हर स्टेट में, उत्तर प्रदेश, बिहार, सब जगह हिंदुस्तान का युवा एक ही चीज मांग रहा है, रोजगार हमें दे दो, और आपकी सरकार नहीं दे पाई।
categorization scheduled the National Commission to Congress Party also issued on 29/11
आपको मैं आंकड़ा देना चाहता हूं,
reservation benefit. The scheduled caste into groups
इस पिछले साल 3 crore
state the matter to take up 10/12/2004.
युवा रोजगार खोए हैं।
it's an
आप
Finally, I request
important issue.
बात करते हो रोजगार देने की,
5 judges bench
Time is over.
2021 में 3 crore युवा रोजगार खोए हैं।
provide reservation within the reservation. Bench upheld the state's judgment pronounced by E.V.
50 साल से सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज Hindustan में है।
Right.
Sir,
आपने Made in India की बात की,
Time.
Part 1 of the Constitution.
Start-Up India की बात की,
The said commission
मगर जो रोजगार हमें हमारे युवाओं को मिलना चाहिए
take necessary steps
Question hour.
वो नहीं मिला, और जो था वो गायब हो गया।
तो आप रो देंगे सर, चार्ज हुआ
लाखों
विषय पर
न किया जाए प्रयागराज में
लाखों करोड़ रुपया
कोर्ट में, तो इसलिए
आपने उनसे छीनकर
निकला सर। इससे ज्यादा गड़बड़ी तो
हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरबपतियों को दिलवा दिया।
आनी चाहिए। एक एक
आपने पिछले 7 साल में अनऑर्गेनाइज सेक्टर और स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री पर एक के बाद एक, एक के बाद एक आक्रमण किया है।
वो जरूर माननीय।
नतीजा यह हुआ कि आज 84% हिंदुस्तान के लोगों की आमदनी घटी है।
और वो तेजी से गरीबी की ओर बढ़ रहे हैं। यूपीए की सरकार ने, आपने पूछा 60 साल की बात आपने कही, यूपीए की सरकार ने 23 करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला था 10 साल में। हमारा आंकड़ा नहीं है, हमारा आंकड़ा नहीं है, हमारा आंकड़ा नहीं है, आप हंसिए, हमारा आंकड़ा नहीं है,
तो निकाला गया।
यह सच्चा आंकड़ा है। 27 करोड़ लोगों को, 27 करोड़ लोगों को हमने
वजह यह थी कि जो रेलवे जो आक्रोश था सर, उसके।
गरीबी से निकाला था और 23 करोड़ लोगों को आपने गरीबी में वापस डाल दिया है।
जाना चाहिए। वन उसके 3.5 पीसी।
एक व्यक्ति को,
भी अगर ये
नाम नहीं लूंगा, एक व्यक्ति को हिंदुस्तान के सब पोर्ट्स
तो है अभी अगर निवेदन पहुंचाएंगे
ब्रांड, हिंदुस्तान के सब पोर्ट्स, हिंदुस्तान के सब एयरपोर्ट, पावर, ट्रांसमिशन, mining, green energy, gas distribution, edible oil, जो भी हिंदुस्तान में होता है उधर अदानी जी दिखाई देते हैं।
भाऊ आप टेंशन मत, ये निवेदन हम वहां तक पहुंचा। अभी यहाँ के AC कि जल्द से जल्द एग्जाम चाहिए, इनको हक की अपनी लड़ाई,
और दूसरी साइड अंबानी जी, पेट्रोकेमिकल, टेलीकॉम, रिटेल, ई कॉमर्स में मोनोपोली आ गई।
अपने हक की चाहता हूँ। ये लोग है, ये बच्चे फिर वापस ऐसे ही तादाद में
तो पूरा का पूरा धन जो है
को निवेदन दे रहा हूँ।
चुने हुए लोगों के हाथ में जा रहा है।
मैं अभी।
और आपने जो असंगठित सेक्टर को खत्म किया बारे में देखिए, अगर आप इनफॉर्मल सेक्टर को खत्म कर देते, प्रेसिडेंशियल और आज रोजगार नहीं, मैन्युफैक्चरिंग जॉब्स आप क्रिएट कर देते तो फिर इतनी प्रॉब्लम नहीं आती, फिर दो हिंदुस्तान नहीं बनते।
गरीब हिंदुस्तान बोलो
मगर आपने क्या किया, आपने असंगठित सेक्टर को खत्म कर दिया, नोटबंदी, जीएसटी, कोरोना, सारे के सारे जो स्मॉल और मीडियम बिजनेसेस हैं उनको आपने बंद कर दिया।
वहां पे Start-Up India की बात की,
आपने मेक इन इंडिया की बोलने दीजिए, सारे के सारे जो स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री है आपने उसको खत्म कर दिया, नष्ट कर दिया।
बोलने दीजिए, सबसे ज्यादा बेरोजगारी
अगर आप उनकी मदद करते रोजगार, और अगर आप उनकी मदद करते इसमें उनको सपोर्ट देते तो फिर मैन्युफैक्चरिंग रोजगार देने की तैयार हो सकता था।
सेक्टर
मगर जो लोग आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बना सकते थे उनको आपने खत्म कर दिया।
अनऑर्गेनाइज सेक्टर
तो आज हिंदुस्तान में आप made in India, made in India, made in India की बात करते रहते हो, Made in India हो ही नहीं सकता।
आपने पिछले 7 साल हिंदुस्तान के सबसे बड़े उनसे छीनकर
आज बात खत्म हो गई है, क्योंकि Made in India वाले हैं कौन? मेड इन इंडिया वाले स्मॉल मीडियम वाले हैं, उनको आपने खत्म कर दिया।
लाखों करोड़
Made in India वाले कौन हैं? असंगठित लोग हैं, उनको आपने खत्म कर दिया, हटा दिया, परे कर दिया।
नहीं मिला।
Made in India नहीं होने वाला है।
और जो रोजगार हमें
पिछले 5 साल में मैन्युफैक्चरिंग जॉब्स 46% कम हुए हैं। 46% drop in manufacturing jobs in India.
गरीबी से निकाला।
Why? Because you have destroyed the unorganized sector. Why? Because you have destroyed MSMEs. That is why you are focusing completely on 5 or 10. I don't have a problem with that. I don't have a problem with big industry. Focus on them. But please realize that they cannot produce jobs for you. Small and medium industry is the only people who can produce jobs for you. That is the reality. और हो क्या रहा है, दो हिंदुस्तान बन रहे हैं, आप यहां पे भाषण देते रहते हो, नया Hindustan, new India, make in India, और कौन से नारे हैं, Start-Up India.
आक्रमण किया है,
आप ये बोलते रहते हो, बोलते रहते हो, बोलते रहते हो, और देश में बेरोजगारी फैलती जा रही है।
अपने गरीबी में वापस डाल दिया।
और आप ये मत सोचिए, आप ये मत सोचिए कि ये जो गरीब हिंदुस्तान है जिसको आप बना रहे हैं,
27 करोड़ ये सच्चा आंकड़ा
ये मत सोचिए कि ये चुप बैठा रहेगा, ये मत सोचिए कि ये चुप बैठा रहेगा, ये चुप नहीं बैठा रहेगा।
हमारा आंकड़ा नहीं है।
इस हिंदुस्तान को सब कुछ दिख रहा है, इस हिंदुस्तान को दिख रहा है कि आज सुनिए, इस हिंदुस्तान
ग्रीन एनर्जी, लोगों को दिख रहा है कि आज एयरपोर्ट
ये आंकड़ा आप सुनिए, ये आपकी सरकार की देन है, ये आंकड़ा अच्छी तरह सुनिए। इस गरीब हिंदुस्तान को दिख रहा है कि आज हिंदुस्तान के 100 सबसे अमीर लोगों के पास
भाऊ आप टेंशन मत तो है अभी अगर नाम नहीं लूंगा,
हिंदुस्तान के 55 करोड़ लोगों से ज्यादा जायदाद है। बात समझिए, 10 लोगों के पास 40% हिंदुस्तान से ज्यादा धन है, 10 लोगों के पास।
चुने हुए तो पूरा का पूरा धन
यह कैसे हुआ? ये आपने किया, ये नरेंद्र मोदी जी ने किया।
रिटेल पेट्रोकेमिकल
और तो मैं आपको एक सुझाव देता हूं, प्रधानमंत्री जी को आपको सुझाव देता हूं, ये जो दो आप हिंदुस्तान आप बना रहे हैं, इन दो हिंदुस्तानों को जोड़ने का काम जल्दी से शुरू कीजिए, स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्रीज की मदद करना शुरू कीजिए, जो हमारे बेरोजगार युवा हैं उनकी मदद कीजिए।
नीचे दिखाई देते हैं। एक एक के बाद एक खत्म कर दिया। मगर आपने क्या, फिर दो
और ये जो आप पूरा का पूरा धन
जॉब्स आप क्रिएट कर
इन्हीं 5-10 लोगों को दे रहे हो, क्योंकि ये आपकी मार्केटिंग करते हैं, आपको टीवी, व्हाट्सएप, फेसबुक पे लगाते हैं।
और अगर आप इन सेक्टर को खत्म किया।
ये काम आप बंद कीजिए, नहीं तो देश का नुकसान होगा, आपका नहीं, देश का नुकसान होगा।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।